हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. तो बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम क्या आप पर्सनल सेशन लेते हैं? यस ऑफ कोर्स, मैं पर्सनल सेशन लेती हूँ और पर्सनल सेशन में टैरो, एस्ट्रोलॉजी, काउंसलिंग, रेमेडीज़ सभी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं। और one on one session book करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के एंड में मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी। आपने उस नंबर पे सिर्फ व्हाट्सएप करना है और आपको डिटेल्स मिल जाएंगी और डिटेल्स को फॉलो करके आप one on one session book कर सकते हैं। तो ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. और इस रीडिंग में आप जानेंगे कि खासकर नवंबर मंथ में आपकी लव लाइफ से रिलेटेड चीज़ें कैसी रहेंगी, आपके Partner की क्या एनर्जीज़ होंगी, आपकी क्या एनर्जीज़ होंगी, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप नवंबर मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए जी नवंबर मंथ की रीडिंग शुरू करते हैं। चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि November 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है थ्री ऑफ सोर्ड्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर नवंबर स्टार्टिंग में किसी चीज़ को लेकर एक हर्ट, एक तकलीफ़ आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए, कुछ के लिए बहुत ही छोटी-मोटी हल्की-फुल्की हर्ट हो सकती है, कुछ के लिए थोड़ी सी बड़ी हो सकती है, लेकिन डरने की और घबराने की कोई बात नहीं है क्योंकि ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है। ये कार्ड सिर्फ और सिर्फ नवंबर स्टार्टिंग और पीछे कुछ टाइम की बात करता है और you know इसी टाइम पीरियड पे आपकी अगेन मैं कहूँगी एक हर्ट वाली, एक किसी चीज़ को लेकर मायूस, परेशान होने वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। डीपर लेवल के लिए विप का कार्ड कहीं फाइट्स की बात करता है और कहीं चीज़ों के बार-बार रिपीट होने की बात करता है। तो हो सकता है कि आप अपनी तरफ से आपके Partner you know चीज़ों को ठीक करना चाह रहे हैं लेकिन ठीक नहीं कर पा रहे हैं। कभी-कभी ना हम चीज़ों को ठीक कर रहे होते हैं, चीज़ें ठीक भी हो जाती हैं और फिर से वही पैटर्न हमारा शुरू हो जाता है। तो फिर से कहूँगी, रिपीटेटिव पैटर्न किसी चीज़ को लेकर आपके Relationship में रह रहा है, ये चीज़ आपको बॉदर कर रही है, परेशान कर रही है, या फिर आप दोनों के बीच में फाइट्स हो रही हैं। अभी मैं आपके Partner की भी एनर्जीज देखूंगी तो ज़्यादा क्लियर होगा। और कहीं देखिए, इनफैक्ट मैं आपके Partner के कार्ड्स देखूं तो नवंबर स्टार्टिंग के लिए नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है वो किसी चीज़ को लेकर ओवर थिंक कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, छोटी-छोटी सी बातों को अपने मन में बहुत बड़ा बना रहे हैं, कहीं एक नेगेटिव पैटर्न में रहते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है किसी चीज़ को लेकर लो भी फील कर रहे हैं, एक डिप्रेसिव वाली एनर्जीज हैं उनकी और ये चीज़ आपको बहुत बॉदर कर रही है। अब देखिए, ये जनरल रीडिंग है, ये पॉसिबल नहीं है कि सब जेमिनीज़ की एक सी ही सिचुएशन हो। हम यहाँ पे एनर्जीज़ देखते हैं तो कहीं फिर से कहूँगी आपकी एनर्जी कुछ टाइम से और नवंबर स्टार्टिंग के लिए हर्ट वाली रहती हुई दिख रही है, किसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा परेशान होने वाली रहती हुई दिख रही है। रीज़न सबके लिए डिफ़र करेगा क्योंकि यहाँ पे स्नेक का भी कार्ड है। स्नेक कहीं बिट्रेयल की बात करता है, झूठ बोलने की बात करता है, कहीं किसी लेवल पे चीटिंग की भी बात करता है। अब देखिए चीटिंग ना बड़ा एक हैवी वर्ड है। नॉर्मली you know relationships में जब चीटिंग वर्ड हम सुनते हैं हम बड़ा घबरा जाते हैं कि पता नहीं you know हमारे Partner हमारे साथ कुछ गलत कर रहे हैं। तो यहाँ पर स्नेक का कार्ड सिर्फ एक थर्ड पार्टी वाली चीटिंग या जो एक बहुत एक्सट्रीम नेगेटिव चीटिंग होती है उसकी बात नहीं कर रहा है। कभी-कभी जब आप अपने Partner के साथ उतने फेयर नहीं होते हैं या फिर ट्रांसपेरेंसी नहीं मेंटेन कर पा रहे होते हैं या किसी भी रीज़न की वजह से, कई बड़े बड़े जस्टिफाइड रीजंस होते हैं, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस होते हैं जिसमें हमें झूठ बोलना पड़ता है। तो या तो आपने झूठ बोला या Partner ने झूठ बोला या किसी चीज़ को लेकर एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आप अपने Partner के साथ इतने फेयर नहीं रह रहे हैं, और कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है आपको लग रहा है कि भाई आपके Partner इतने फेयर नहीं रह रहे हैं। फिर से रीज़न सब जेमिनीज और उनके Partner के लिए डिफर, डिफर करेंगे, लेकिन कहीं मन ही मन इस तरीके की एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज भी मिड नवंबर के लिए सेवन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है आपने एक पॉज लिया हुआ है, आप चीज़ों को अच्छे से समझना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। इनफैक्ट कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है कि आपको कोई डिसीजन लेना है या फिर आप कोई डिसीजन लेना चाह रहे हैं और उसी के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। इनफैक्ट देखिए ये कार्ड प्लानिंग की बात करता है, फ्यूचर से रिलेटेड डिसीजन चॉइस लेने की बात करता है, एक डायरेक्शन लेने की बात करता है कि भाई होता है ना, हमें लगता है कभी-कभी कि हम क्या डायरेक्शन लें, जो हो रहा है वैसे ही होने दें या फिर राइट टर्न ले लें, यू टर्न ले लें, लेफ्ट टर्न ले लें। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे हमें क्या करना चाहिए उसके बारे में आप सोचते हुए दिख रहे हैं। एंड एंड नवंबर में आप इन्हीं सब एनर्जी से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं, कहीं चीज़ें बेहतर होती हुई दिख रही हैं। इनफैक्ट देखिए मैं सारे ही कार्ड्स देखूं तो मिड नवंबर तक बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं रह रही हैं, लेकिन आपके Partner के लिए और नवंबर के लिए भी एंड नवंबर में चीज़ें कहीं ठीक रहती हुई दिख रही हैं। अभी देखते हैं आगे आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो एंड नवंबर के लिए यहाँ पे lily and three of cups के कार्ड्स कहते हैं या तो कोई सेलिब्रेशन आपके पर्सनल लाइफ में या प्रोफेशनल लाइफ में रह रही है, आप उसमें बहुत इन्वॉल्व हो रहे हैं, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि भाई खुद को इस चीज़ में से निकालना है तो ज़्यादा सोशलाइज करना पड़ेगा, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट करना पड़ेगा और कहीं ना बहुत ही मैच्योरिटी के साथ आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। लिली का कार्ड कहता है कि आप बहुत ही समझदारी के साथ अगेन मैं कहूँगी चीज़ें करना चाह रहे हैं। अब देखिए ये भी सबके लिए डिफ़र करेगा, कुछ जेमिनीज़ के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई अगर मैच्योरिटी के साथ चीज़ें हैंडल होंगी ना तब तो मुझे इस Relationship में रहना है, नहीं तो फिर मुझे परवाह नहीं करनी है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप मैच्योरिटी के साथ चीज़ें डील कर ही रहे हैं, लेकिन जो भी हो ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, एक you know fun, मज़ा मस्ती, ईटिंग ड्रिंकिंग मैरी मेकिंग भी आपके लिए एंड नवंबर में रहती हुई दिख रही है। अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो अभी मैंने आपको बताया कि आपके Partner बहुत किसी चीज़ को लेकर ओवर थिंक कर रहे हैं, एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड है, कहीं बहुत इमोशनली लो फील कर रहे हैं, बहुत सेंसिटिव हो रहे हैं, छोटी-छोटी सी बातों को दिल पे लगा रहे हैं। इनफैक्ट छोटी-छोटी सी बातों को बहुत बड़ा उन्होंने अपने मन में करा हुआ है। एंड डीपर लेवल के लिए डाइस का कार्ड कहता है या तो उन्होंने कोई रिस्क लिया, चांस लिया और उसको लेकर वो रिग्रेट कर रहे हैं, या फिर कोई रिस्क चांस लेना चाहिए था उन्होंने नहीं लिया, उसको लेकर रिग्रेट कर रहे हैं, या उनको सिंपली लग रहा है कि भाई इस Relationship में आगे बढ़ने के लिए ना बहुत चांस लेना पड़ेगा, बहुत रिस्क लेना पड़ेगा, जैसे बोलते हैं ना एक जुआ सा अपनी ज़िंदगी के साथ या अदरवाइज़ भी छोटा मोटा भी खेलना पड़ेगा। और कहीं देखिए मिड नवंबर तक इस चांस को लेने के लिए, इस रिस्क को लेने के लिए वो रेडी या विलिंग नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर नाइन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है काफ़ी you know डरे हुए हैं, इनफैक्ट डरे हुए नहीं, थकावट महसूस कर रहे हैं, एग्जॉस्टेड फील कर रहे हैं। उनको ऐसे लग सकता है कि भाई उन्होंने बहुत एफर्ट किया इस Relationship के लिए, बहुत मेहनत करी और जो आउटकम वो चाहते हैं या चाहते थे वो उनको नहीं मिला और अब कहीं वो गिव अप करते हुए दिख रहे हैं। इतने ज़्यादा विलिंग, फिर से मैं कहूँगी आउट ऑफ द वे जाके एफर्ट करने के लिए, मेहनत करने के लिए इस Relationship के लिए रेडी नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। हालांकि देखिए डीपर लेवल के लिए डॉग का कार्ड कहता है जो भी वो सरफेस लेवल के लिए महसूस कर रहे हों आपके लिए टोटली फुल्ली फेथफुल हैं, लॉयल हैं। उनकी लॉयल्टी में, उनकी वफादारी में कोई भी कमी नहीं है। भले ही सरफेस लेवल के लिए वो थोड़ा सा चीज़ों को गिव अप कर दें या फिर ओवर थिंक करें या फिर नेगेटिव थॉट प्रोसेस में रहें। एंड एंड नवंबर के लिए देखिए वो भी कहीं इन्हीं एनर्जी से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। टेन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आपके साथ एक फ्यूचर सोचते हुए दिख रहे हैं, चाहते हुए दिख रहे हैं, मैरिज, एंगेजमेंट, लिव इन या फिर हमेशा के लिए आपका साथ चाहते हुए दिख रहे हैं, आपके साथ फैमिली स्टार्ट करना चाह रहे हैं। तो बहुत you know एक हैप्पीनेस, जॉय वाला Relationship आपके साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए शिप का कार्ड कहता है या तो ये लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है और उनको लग रहा है कि भाई ये डिस्टेंस कम करना पड़ेगा, और अगर देखिए फिजिकल डिस्टेंस नहीं है, यानी कि लॉन्ग डिस्टेंस Relationship नहीं है, आप लोग अलग अलग सिटीज़ या अलग अलग कंट्रीज़ में नहीं रहते हैं, तो जो भी डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आ रहा है उसको वो ख़त्म करना चाह रहे हैं। बहुत एक लॉन्गिंग, बहुत एक क्रेविंग मन ही मन आपके लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं और शायद इसीलिए फिर से मैं कहूँगी हमेशा के लिए आपका साथ अपनी लाइफ में चाहते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं जेमिनीज़ की नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए, आप दोनों की ही नवंबर स्टार्टिंग की एनर्जीज ठीक नहीं हैं, तो जाहिर सी बात है कि Relationship भी नवंबर स्टार्टिंग में ठीक नहीं रहेगा। और यहाँ पे टॉवर रिवर्स का कार्ड इसी चीज़ की बात करता है। बहुत एक सफोकेशन है, घुटन है, आप दोनों ही अपने अपने लेवल्स पर चीज़ों को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं और कहीं बहुत एक लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस महसूस कर रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि भाई सोसाइटी की वजह से, रिलीजन की वजह से इतनी ज़्यादा लिमिटेशंस हैं कि बहुत कुछ करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं। जो भी सरफेस लेवल के लिए हो, डीपर लेवल के लिए आउल का कार्ड कहता है बहुत ही विजडम, बहुत ही समझदारी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। कहीं मिड नवंबर के लिए क्रॉस का कार्ड प्रेशर की बात करता है, बर्डन, टेंशन, स्ट्रेस की बात करता है और सरफेस लेवल के लिए नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड सडन चेंजेस की बात करता है, एक क्लैरिटी लाने की बात करता है, जो भी चाहते हैं उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स भी लेने की बात करता है, कहीं जो भी स्टक एनर्जीज हैं उनमें से बाहर निकलने की भी बात करता है। और कुछ ऐसा ही नवंबर मिड में रहता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट अगर आप दोनों डिफरेंट सिटीज़ में रहते हैं तो इस टाइम पीरियड पे हो सकता है ट्रैवल करें Partner को मिलने के लिए, या अदरवाइज़ भी किसी भी लेवल पे ट्रैवल या तो रह रही है या एक मूवमेंट आ रही है, शिफ्ट आ रहे हैं या फिर चेंजेस आ रहे हैं। और देखिए एंड नवंबर के लिए राइडर का कार्ड भी कहीं पॉजिटिव चेंजेस की बात करता है, चीज़ों के आगे बढ़ने की बात करता है, लेकिन नाइट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है चेंजेस आ रहे हैं, चेंजेस आप दोनों चाह रहे हैं, लेकिन एंड नवंबर में कहीं एक विजन ज़्यादा क्रिएट करते हुए दिख रहे हैं, ख्वाब ज़्यादा देखते हुए दिख रहे हैं कि आप लोग फ्यूचर में क्या चाह रहे हैं। तो कहीं एंड नवंबर में उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, लेकिन यस जो भी इश्यूज मसले हैं वो किसी लेवल पे रिजॉल्व होते हुए दिख रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी राइडर का कार्ड भी ट्रैवल की बात करता है, किसी अच्छी न्यूज़ के आने की बात करता है, किसी के आने की भी बात करता है, कहीं चीज़ों के बेहतर होने की भी बात करता है और कहीं इसी से ही रिलेटेड एक जैसे बोलते हैं ना कि हमें ख्वाब आ जाता है, ख्वाब इन द सेंस कि फिर हम सपना देखने लगते हैं कि अच्छा अब तो ये हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा, फिर वो हो जाएगा। तो उस तरीके की कहीं एंड नवंबर में एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। तो जो भी नवंबर मिड तक रहे, कहीं एंड नवंबर में ब्रॉडर लेवल के लिए देखें चीज़ें बेहतर होती हुई दिख रही हैं। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए नवंबर 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।